तो जैसे कि मैंने आपको आपको पहले भी बताया था कि हम इसमें क्या करेंगे, किसी भी क्वेश्चन को आंसर करने का ना एक जनरल फ्रेमवर्क आपको बता देता हूँ। तो जैसे मैंने इसमें एग्जांपल ली गई है एथनोमेथोडोलॉजी की, ठीक है, क्योंकि रिसेंटली पढ़ा था। तो सबसे पहले ना आप किसी क्वेश्चन में थ्योरी बताएँगे कि किसने कहाँ से ये इवॉल्व हुआ है। जैसे कि अल्फ्रेड शुट्स का नाम लिया है यहाँ पे, हसल का नाम लिया है मैंने, है ना। तो उसके बाद आप मेथड्स बताओगे कि इसका, इसमें मेथड क्या यूज़ होते हैं कि जैसे एथनोमेथोडोलॉजी का केस देखोगे तो इसमें itself not a method but कुछ कुछ जो मेंबर्स डिटरमाइन करते हैं उनके क्या मेथड्स यूज़ करेंगे वो सोशल लाइफ की ऑर्डरलीनेस को इंटरप्रेट करने के लिए। उसके बाद उसके बाद आप हमेशा पॉलिसीज़ या मेथड या फिर उनकी डेफिनेशन पे आ जाना कि जैसे जो भी आप जिन भी ऑथर्स का, जिन भी सोशोलॉजिस्ट का नाम लोगे तो आप बताना कि उन्होंने क्या मेथड, जैसे गारफिंकल की एग्जांपल ले लेना कि उन्होंने क्या मेथड दिया है। देन उसके बाद अगर आप किसी और जैसे डायमाटर्जिकल थ्योरी को, को इरविन गॉफमैन को कर रहे हो तो फिर आपको उसके कंसेप्ट की थोड़ी सी डेफिनेशन देनी पड़ेगी। फिर आपको देखना पड़ेगा कि क्या जब किसी भी सोशोलॉजिस्ट ने वो कंसेप्ट दिया तो क्या वो यूनिकली दिया है या फिर उससे पहले भी कोई कंसेप्ट था इस तरीके का। और फिर इसके बाद ब्रीचिंग, जैसे इसमें क्या है कि आपने उसे क्रिटिसाइज़ करना है, जैसे बिल्कुल उससे ना उल्टा हो जाना कि मतलब जो भी अप्रोच उसमें दी होगी तो उसको क्रिटिसाइज़ करना, आप सोशोलॉजिस्ट का नाम ले सकते हैं या फिर आप जो भी जनरल कंसेप्ट्स उसमें यूज़ होते हैं उसमें। तो जैसे इसमें मैंने सैक्स ग्रॉस और डरखाइम्स अफोरिज्म की एग्जांपल ली हुई है। उसके बाद आप क्या करोगे, कुछ टर्म्स होती है ना इसमें, उन टर्म्स को थोड़ा सा ब्रीफ कर देना। अगर आपका ट्वेंटी मार्कर है तो आप इसमें टर्म्स लिख दोगे कि जी मतलब ये ये टर्म है इंडेक्सिकैलिटी और ये रिफ्लेक्सिविटी, तो इसमें ये यूज़ होती है। फिर उसके बाद अगर थोड़ा सा और डिटेल करना हो तो मेथड ऑफ इन्वेस्टिगेशन देख लेना कि मतलब इसमें क्या है, जैसे एथनोमेथोडोलॉजी है तो आपको पता ही है कि उसमें कौन सा मेथड यूज़ हो सकता है कि डॉक्यूमेंट्री बनाओ और वहाँ पे जाओ, लोगों की रियल लाइफ को समझो। तो ये जनरल लेआउट हो गया किसी भी एग्जाम में किसी भी टॉपिक को, जैसे इसको आप फिनोमिनोलॉजी के लिए भी अप्लाई कर सकते हो या इसके लिए भी। तो अब लास्ट में ना ये मैक्स वीबर का जब चैप्टर पढ़ूँगा तो मैं आपको बताऊंगा कि वर्स्टहीन और सोशल चेंज का अप्रोच क्या है। तो इन जनरल ये ना थोड़ा एम्पैथेटिक अंडरस्टैंडिंग की तरफ ज़्यादा ध्यान देता है कि एक्टर अपने मीनिंग कैसे अटैच करता है। और इंडिविजुअल मोटिव्स जैसे कि Protestant ethic and spirit of capitalism में दिया गया है, तो आप ना ये इसमें उसने एक्शन की कुछ फॉर्म्स दी गई होंगी कि जैसे ट्रेडिशनल एक्शन की आप आपसे जो ट्रेडिशनली कस्टम्स ट्रेडिशंस एक्सपेक्ट करती हैं कि आप किस तरीके से पेश आओगे, तो आप, आप अगर इन लाइन विद दैट करो तो वो फिर ट्रेडिशनल एक्शन हो जाएगा। अगर आप अपनी इमोशंस की बात सुनो तो वो फिर अफेक्चुअल एक्शन हो जाएगा। और अगर आपकी कुछ वैल्यू इफेक्ट हो रही है कि आप क्या मतलब हार्ड वर्क या पेशेंस, तो फिर वो वैल्यू रैशनल हो जाएगा। तो इस तरीके से ना ये एक लास्ट वाली इंस्ट्रूमेंटल रैशनल होती है। तो ये लास्ट वाली ना मतलब आपको ये सारी चीज़ें मैं डिटेल से पढ़ाऊँगा, पर आपको ये ध्यान देना है कि ये सारी ना है इंटरप्रेटिविज्म के अंडर आती है तो इसमें फिनोमिनोलॉजी भी आ जाती है, इसमें वर्स्टीहीन मेथड भी आ जाता है, इसमें एथनोमेथोडोलॉजी भी आ जाती है, डायमेटलर्जिकल थ्योरी भी आ जाती है। तो एक तरीके से आपको ना मतलब सारा एक ब्रांच आउट हो जाती है जो इंटरप्रेटिविज्म है। तो अब इसको सोशल एक्शन थ्योरी भी हम लोग कहते हैं, वो मैं आपको बताऊंगा क्यों जब हम उस चैप्टर में आएंगे। वैसे आपको आइडिया लग गया होगा अगर आपने सारे लेक्चर अच्छे से सुने होंगे कि सोशल एक्शन क्यों बोलेंगे इसे, है ना, क्योंकि ये सब ओरिजिनेट वीबर से ही हुआ है। तो अब इसके पॉजिटिव नेगेटिव देख लें, थोड़ा क्रिटिकली एनालाइज कर लेते हैं। तो एक तो पॉजिटिव ये है कि हाँ यार मतलब ये लोगों के ऊपर फोकस करेगा कि लोग कैसे सोचते हैं किसी भी कम्प्लेक्स सर्कमस्टांस के ऊपर। और ये जो हम देखते हैं ना मार्क्सिज्म और फंक्शनलिज्म में जो एक दिया जाता है कि हाँ यार सोसाइटी एक्सट्रीम है, तो उस एंड से थोड़ा सा बाहर आके ये करता है। और जो कुछ स्टडीज़ है ना इसमें लोगों की, जैसे गॉफमैन की डायमाटर्जिकल थ्योरी है, तो उसने मतलब काफ़ी ज़्यादा ना हद तक एक्सप्लेन की हैं चीज़ें आजकल की एज में, मेंटल असाइलम्स को जैसे उसने स्टडी की थी, या फिर अभी ये सोशल मीडिया की एज में चेंजेस आ रही हैं। लेबलिंग थ्योरी हवर्ड बेकर, जिसमें बताया गया है कि अगर किसी को डेविएंट बोल दो, जैसे एक सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी का होता है ना, जिसमें अगर किसी टीचर, कोई टीचर स्टूडेंट को बोले कि यार तुम अच्छे हो, चाहे वो अच्छा है। एक एक्सपेरिमेंट भी हुआ था इसमें, आपको बताता हूँ चलो। उसमें क्या था कि दो स्टूडेंट लिए, एक बंदा नाइन्टी परसेंट मार्क्स लाता था, दूसरा बंदा फोर्टी परसेंट लाता था। तो जो फोर्टी परसेंट लाता था उसको बताया गया कि तू तो यार बड़ा इंटेलिजेंट है, तेरे तो मार्क्स ही बहुत अच्छे आते हैं, हालांकि मार्क्स नहीं बताए गए। और जिसके नाइन्टी आते थे उसको बोला गया तू बहुत बुरा है, तुझे आता नहीं है कुछ, ये वो, तो मेरे तेरी कंसेप्चुअल अंडरस्टैंडिंग नहीं है। तो हुआ क्या, अगले टेस्ट में जो जिसके फोर्टी आते थे उसके एटी आए और जिसके नाइन्टी आते थे तो उसके सिक्सटी आए। तो इसको कहते हैं सेल्फ फुलफिलिंग प्रोफेसी। तो ये बोलते हैं कि सिर्फ सोसाइटी नहीं मैटर करती, मतलब इंडिविजुअल का पर्सपेक्टिव भी मैटर करता है, और एक तरीके से दोनों मतलब एक काउंटर नैरेटिव में रन करते हैं। तो नेगेटिव क्या है इसका कि ज़रूरी थोड़ी है इंडिविजुअली इंपॉर्टेंट है, सोशल स्ट्रक्चर्स भी तो इंपॉर्टेंट है, जैसे मटीरियल डेप्रीवेशन, जैसे कुछ अगर आप किसी को पैसा नहीं दोगे, खाने को नहीं दोगे, तो फिर वो बाकी क्या चीज़ें करेगा। सोचने की, समझ समझने की शक्ति तभी होगी ना जब बेसिक नेसेसिटीज़ होंगी। तो फिर आप इन्हीं को क्रिटिसाइज़ कर देना कि जी लेबलिंग थ्योरी बहुत ज़्यादा डिटर्मिनिस्टिक है, इतना भी ज़्यादा नहीं है, मतलब सब्जेक्टिविटी ऑलवेज होती है इन मेथड्स में, क्वांटिटेटिव मेथड्स में ऑलवेज थोड़ा सा पॉजिटिव सा होता है। तो ये थोड़ा सा मैंने ना एक वो चार्ट बनाया हुआ है, इसको आप थोड़ा सा देख लें। वैसे मैंने बता दिया था इन दोनों में फ़र्क क्या है। तो जो फिनोमिनोलॉजी है वो साइकोलॉजी से ज़्यादा इफेक्टेड है, और cognitive aspect of decision making की, मतलब इसमें एथनोमेथोडोलॉजी में तो what people do, इसमें क्या होता है फिनोमिनोलॉजी में कि what meaning, मतलब क्या वो उनके माइंडिंग का कंसेप्ट मैंने आपको बताया था। तो ये दोनों में डिफरेंस है, ये जस्ट आप एक बार ऊपर से देख लेना, आपको समझ आ जाएगा। तो अब ना हम क्या करेंगे, लेबलिंग थ्योरी को अप्लाई करेंगे। ये एक सोशल इंटरप्रेटिविस्ट एक और है कि लेबलिंग थ्योरी है, तो उसको अप्लाई करोगे तो आप ना क्राइम और डेवियंस को समझा सकते हो। तो मैं इसको थोड़ा सा आपको है ना एक्सप्लेन करता हूँ प्रैक्टिकली। अब देखो, क्राइम और डेवियंस हुआ। Let us से एक 16 साल के बच्चे ने, जो ये दिल्ली गैंग रेप हुआ था, तो ये 16 साल का बच्चा था, जुवेनाइल था जो इन्वॉल्व था। तो सोसाइटी ने कैसे रिएक्ट किया? सोसाइटी ने कह दिया कि जी वो एक बच्चा है, let us से उसने कहा है वो बच्चा है, तो जो क्राइम है, जो मतलब उसका स्टेटस है वो डिफाइन हो गया कि वो बच्चा है और वो समझ सोचने समझने की शक्ति उसमें हंड्रेड परसेंट नहीं है। तो फिर क्या होगा? फिर उसके बाद जुडिशरी में एक तरीके से वो होगा, एक होता है रेट्रीब्यूशनल जस्टिस, दूसरा होता है रिस्टोरेटिव जस्टिस। तो रिस्टोरेटिव जस्टिस को उसको माफ़ कर दिया या फिर उसको थोड़े साल जेल में डाल दिया और बाहर निकल गया। अब सोचो, अगर जब वो बाहर निकला और सोसाइटी ने ये सोचा कि वो बच्चा था तब, अब वो थोड़ा इमोशनली स्टेबल हो गया होगा, तो फिर क्या होगा कि वो बंदा कोशिश करेगा इमोशनली स्टेबल होने की। बट इसी का उल्टा डालो कि वो नहीं जी, सोसाइटी ने उसे मतलब जब वो बाहर निकला फिर भी उसे क्रिमिनली माना, तो और उसके उसको किसी ने नौकरी नहीं दी और उसको एक तरीके से वो पैनिक करेगा उसके बाद। तो फिर अगर वो ना भी चाहे ना तो भी वो क्राइम के, इसके बाद आपने एक मूवी देखी होगी वास्तव, आपको ज़्यादा समझ आ जाएगा ये सब चीज़ें। तो इसमें भी टाइप्स होती हैं प्राइमरी और सेकेंडरी डेवियंस। तो ये आ गया हमारे पास इसकी एप्लीकेशन। तो इसमें आप क्या करें कि थोड़ी सी इसकी डेफिनेशन देख लेना कि सोशल कंस्ट्रक्शन होती है, जो क्राइम और डेवियंस है ये भी एक सोशल कंस्ट्रक्शन है, और जो सोशल ग्रुप्स हैं वो अपने ही कुछ रूल बना के लोगों को अवॉइड करना शुरू कर देंगे जो कि इसमें आएंगे। तो फिर उसके बाद फंक्शनलिस्ट का एक आ जाएगा कि वो कंसेंसस चाहेंगे कि किसी भी जगह का। तो ये एप्लीकेशन है, खैर आप एक बार इसको देख लेना, मैं यहाँ पे पॉज करके, तो मैं क्योंकि ये ऑलरेडी काफ़ी लेंथी वीडियोस हो गई हुई हैं तो आपको मैं टाइम दूंगा ये कवर करने का। तो अगर ये नोट्स चाहिए तो नीचे मैसेज डालिए या फिर मुझे मेल करिए। तो ठीक है फिर, है ना, बाय बाय।